आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारे सामने प्रश्न है कि विश्लेषिक विधि से सिद्ध कीजिए कि एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। तो यहाँ से दोस्तों हम देख सकते हैं, चूँकि हमें निर्देशाक्ष नहीं दिया गया है तो समकोण त्रिभुज हमारे पास है। समकोण त्रिभुज में उसकी जो दो भुजाएँ होती है किस प्रकार होती है, लंबवत होती है। तो इस स्थिति में उन भुजाओं को हम क्या मान लेते हैं, निर्देशाक्ष मान लेते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ पर केंद्र के पास, सॉरी मूल बिंदु के पास, मूल बिंदु जिसे हम ओ से प्रदर्शित करेंगे, वहाँ पे हमारे पास क्या आ रहा है, नब्बे अंश का कोण बन रहा है और यहाँ निर्देशाक्ष x और y हमारे पास है। तो यहाँ से दोस्तों हम यहाँ पर मान लेंगे कि हमारे पास x में कोई बिंदु a है जिसका निर्देशांक हमारे पास शून्य a तथा y अक्ष में बिंदु कोई b है जिसका निर्देशांक शून्य b हमारे पास होगा। यहाँ से देख सकते हैं समकोण के सम्मुख भुजा जो हमारी है वह क्या है, कर्ण है। यहाँ समकोण के ऊपर भुजा, इसे हम लंब मान लेते हैं तथा इसके नीचे हम आधार मान लेते हैं। तो इस प्रकार हमारे पास क्या हो गया, कर्ण बराबर हमारे पास हो गया, इसी बिंदु ए इसी बिंदु बी दिया गया है तो यह हो गया कर्ण बराबर ए बी हो गया। तो हम लिखेंगे इस प्रकार, अतः चूंकि दो बिंदुओं के मध्य दूरी हमारे पास क्या होता है करने में x टू ऋण एक्स वन का वर्ग धन वाई टू ऋण वाई वन का वर्ग होता है हमारे पास। तो यहाँ से दोस्तों हम देख सकते हैं x one y one x two y two बिंदुओं के निर्देशांक हैं। तो इस स्थिति में हम क्या करते हैं, ए को हम यहाँ पर एक्स वन वाई वन वो बी को एक्स टू वाई टू मान लेते हैं। तब हमारे पास क्या आ जाएगा, ए बी बराबर आ जाएगा हमारे पास करनी में एक्स टू ऋण एक्स वन अर्थात शून्य ऋण ए पूरे का वर्ग हो जाएगा और वाई टू ऋण वाई वन अर्थात बी ऋण शून्य पूरे का वर्ग आ जाएगा। यहाँ से देख सकते हैं कर्ण का वर्ग को हमें क्या सिद्ध करना है, अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर सिद्ध करना है। इसलिए यहाँ से हम क्या करेंगे, अब ए बी का वर्ग हम कर लेते हैं। यहाँ से क्या प्राप्त हो जाएगा, यहाँ से वर्गमूल में है, वर्गमूल हट जाएगा। यहाँ से हमारे पास ऋण ए का वर्ग करने पर इसे हम लिख सकते हैं ए का वर्ग धन, यह हो जाएगा हमारे पास बी का वर्ग। यह हमारे पास आ गया, यह हो गया हमारा समीकरण पहला। अब यहाँ से बोला गया है कि अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर है, तो अन्य दो भुजाओं को हम लेंगे। तो यहाँ से हम ले सकते हैं, इसलिए यहाँ पे हमारे पास यह मूल बिंदु है जिसको हम ओ से प्रदर्शित किए तो इस प्रकार क्या हो जाएगा हमारे पास, इसलिए ओ ए धन सॉरी ओ ए का वर्ग धन ओ बी का वर्ग बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा। बात करें यदि ओ ए का वर्ग के लिए तो आ जाएगा हमारे पास पहले ओ ए का मान क्या आ जाएगा करनी में, यहाँ से एक्स वन वाई वन हम मूल बिंदु शून्य शून्य को एक्स टू वाई टू हम यहाँ पर इस बार मान लेते हैं ए शून्य को, तो क्या आ जाएगा हमारे पास ए ऋण शून्य का वर्ग ऋण सॉरी धन शून्य ऋण शून्य का वर्ग और इस पूरे का वर्ग। इसी प्रकार हमारे पास क्या आ जाएगा करनी में, ओ बी की बात करें तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा शून्य ऋण शून्य का वर्ग धन बी ऋण शून्य का वर्ग और इस पूरे का वर्ग। तो इस प्रकार यहाँ से वर्गमूल तो हट जाएंगे, आ जाएगा यहाँ से ए वर्ग हमारे पास, यहाँ से धन, यहाँ से बी वर्ग हमारे पास। इसे देते हैं समीकरण दूसरा। यहाँ से हम लिख सकते हैं समीकरण, समीकरण एक व दो से हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से आ जाएगा हमारे पास ए बी का वर्ग बराबर ओ ए का वर्ग धन ओ बी का वर्ग। तो इस प्रकार दोस्तों हम कह सकते हैं अतः कर्ण का वर्ग बराबर ओ ए हमारा क्या है, ओ ए को देखें तो ये हमारा आधार है, तो इसे हम लिख लेते हैं आधार, आधार का वर्ग धन लंब का वर्ग। अब जैसा कि हमें प्रश्न में सिद्ध करने बोला गया था कि कर्ण का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है, तो यहाँ से हमने यह सिद्ध किया। तो यहाँ से हम लिख देंगे यह सिद्ध हुआ, यह सिद्ध हुआ। उम्मीद है आप लोग को यह सवाल समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।